सन ऑफ mallah mukesh sahani के पार्टी में आज 7 दिसंबर को सन ऑफ मिथिला का Grand Entry हो रहा है। देखिए, mukesh sahani के पार्टी का दामन थाम रहे हैं e homes panorama के सीएमडी sanjeev mishra, और आज उनका 1 बजे एक निजी होटल में उनका मिलन समारोह है। mukesh sahani के पार्टी का दामन थाम रहे हैं और पूरे patna को पोस्टर से पाट दिया गया है। देखिए, चारों तरफ sanjeev mishra के होर्डिंग लगे हुए हैं, साथ में वीआईपी पार्टी के सुप्रीमो और सन ऑफ mallah mukesh sahani भी उसमें नजर आ रहे होंगे। देखिए, mukesh sahani के पार्टी में sanjeev mishra की जब Grand Entry हो रही है तो कहा जा रहा है कि बिहार के सियासत में mukesh sahani के पार्टी और मजबूत होगी। देखिए, इससे महागठबंधन को भी फायदा होने वाला है, क्योंकि कोसी सीमांचल के इलाके में, अ, sanjeev mishra का एक बड़ा नाम है, बड़ा चेहरा है और व्यवसायिक, अ, जगत में प्रतिष्ठित, अ, व्यवसायी हैं। साथ में, अ, sanjeev mishra जो है वह अपने इलाके में जो छातापुर विधानसभा क्षेत्र से वो आते हैं, वहां पर पूरी तरीके से जो है, अ, चाहे शिक्षा की व्यवस्था हो, स्वास्थ्य की व्यवस्था हो, उसको लेकर sanjeev mishra अभी से ही कई तरह के वहां पर सामाजिक कार्य किए हैं। देखिए, sanjeev mishra के आने से कहा जा रहा है कि वीआईपी पार्टी तो मजबूत होगी, साथ में जो mukesh sahani ने कहा है कि tejashwiyadav को हम 2025 में मुख्यमंत्री बनायेंगे, वह भी अब लगभग, अ, दिखाई दे रहा है कि कहीं ना कहीं sanjeev mishra एक जो बड़ा चेहरा है, बड़ा नाम है, कोसी सीमांचल के इलाके में sanjeev mishra को लगभग हर कोई जानता है। कोसी सीमांचल के इलाके में sanjeev mishra एक बड़े हस्ती हैं। वहां पर चाहे स्कूल की व्यवस्था हो, अ, स्वास्थ्य में कई तरह के अलग-अलग क्षेत्र में sanjeev mishra काम किए हैं और हर साल e homes panorama में सांस्कृतिक कार्यक्रम को भी बढ़ावा देते हैं। साथ ही खेल कूद में भी बच्चों को उत्साही के लिए लाखों रुपए का पुरस्कार भी sanjeev mishra बांटते हैं। तो कहीं ना कहीं sanjeev mishra के, अ, अब महागठबंधन में आने से, वीआईपी पार्टी में शामिल होने से वीआईपी पार्टी को तो मजबूती मिलेगी ही, साथ में महागठबंधन भी मजबूत होगा। और जो tejashwiyadav, अ, का सपना है 2025 में मुख्यमंत्री बनने का, उसमें भी दम, अ, sanjeev mishra फूंक रहे हैं। देखिए, sanjeev mishra लगातार जिस तरीके की, अ, पहल जो है वह अपने क्षेत्र, अपने इलाके में करते हैं, उसको लेकर अब patna में भी खूब नाम और खूब चर्चा sanjeev mishra का हो रहा है। देखिए, आज 7 तारीख को sanjeev mishra vip party का दामन थाम रहे हैं और उसको लेकर तमाम सोशल मीडिया से लेकर पूरा patna के सड़क पर होर्डिंग से पाट दिया गया है पूरे patna को।